शुभम, आप क्या कर रहे हो?
कुछ नहीं, अभी अभी College की असाइनमेंट कंप्लीट करी है, फ्री टाइम था तो सोचा कि rich dad poor dad book पढ़ लूँ। बेसिकली मुझे सेल्फ ग्रोथ बुक्स जो होती हैं वो पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है फ्री टाइम में।
अपने जूनियर्स को कुछ जेईई एग्जाम के बारे में कुछ बताना चाहोगे?
हाँ ज़रूर, ये तो मेरा कर्तव्य है अपने जूनियर्स को गाइड करना। मेरी जेईई की कहानी के उन दोस्तों से मिलना चाहोगे जिनकी हेल्प के बिना मैं जेईई जैसे एग्जाम को तो क्रैक नहीं कर पाता। एंड हाँ, कहानी थोड़ी लंबी है बट थोड़ी इंपॉर्टेंट है, तो क्या मेरी स्टोरी देखना चाहोगे आप? सो लास्ट उस Video में आपने मेरी IIT JEE की स्टोरी तो देखी थी जिसमें मैंने अपना पूरा स्टोरी शेयर करा था जेईई का। आज इस Video के अंदर रूबरू करवाऊंगा अपने उन कुछ इंपॉर्टेंट दोस्तों से, भले ज़िंदगी के दोस्त रहे ना रहे, बट हाँ उन दोस्तों ने मेरी जेईई की प्रिपरेशन के दौरान बहुत ज़्यादा हेल्प करी थी। और उन दोस्तों के बिना मैं जेईई जैसे एग्जाम को अगर क्रैक कर भी लेता बट कंप्यूटर साइंस ब्रांच मुझे नहीं मिल पाती, जो कि मेरी ड्रीम ब्रांच थी एट NIT Kurukshetra. सो आपको मिलवाऊंगा उन दोस्तों से, उन किताबों से, उन Resources से, उन यूट्यूब चैनल से जिन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करी जेईई के एग्जाम की प्रिपरेशन के दौरान। सो Video थोड़ी लंबी होगी बट हाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होगी। तो स्टार्ट करते हैं आज की Video. So first of all, who am I? So myself Shubham, आप सबसे सिर्फ एक दो साल आपका बड़ा भैया। सो मेरी कुछ क्वालिफिकेशंस आपको बता देता हूँ। So I got 95% in class 12 boards in physics, chemistry, maths. I cracked JEE Mains 2020 with 99.1 percentile. So ये कुछ मेरी क्वालिफिकेशंस हैं जो मैंने अपनी ज़िंदगी में प्राप्त करी हैं। सो यार Video अगर देख रहे हो ना तो आखिरी तक देखना, सारी इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। और Video देखने का तब फायदा है जब एक एक बात कुछ भी इंपॉर्टेंट लगे Video में, कुछ इंपॉर्टेंट बुक, कोई इंपॉर्टेंट टिप, कोई इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी, उसको अगर आप नोट डाउन कर लो तो बहुत अच्छा होगा। सो और एक पेन और एक डायरी ले लो और जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें होती हैं सारी नोट डाउन करना। सो आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में पॉइंट्स वाइज समझाने की इस Video के अंदर मैं कोशिश करूंगा। फर्स्ट है एनसीईआरटी। ये मेरी कहानी का एक ऐसा हिस्सा है जिसने मेरे मैक्सिमम मार्क्स लाने में केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा हेल्प करी। मतलब ऐसी एक आदत, एक ऐसी हॉबी बन गई थी कि जब भी कोचिंग या फिर स्कूल में कोई भी चैप्टर कंप्लीट होता था मैं उसकी एक से दो बार एनसीईआरटी पक्का रीड करता था। और उसके जितने भी बैक एक्सरसाइजेज होते थे, कंसेप्चुअल, एग्जाम्पलर, जितने भी क्वेश्चन होते थे सारे मैं पक्का सॉल्व करता था। इसने मेरी हेल्प करी फिजिक्स और केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा मार्क्स लाने में जेईई मेंस में। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप जेईई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो एनसीईआरटी पक्का रीड करो, भले आप मैथ्स की रीड मत करो बट फिजिक्स और केमिस्ट्री की रीड करनी है। और केमिस्ट्री की तो सबसे ज्यादा मैं हाईली रिकमेंड करूंगा because chemistry के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी से उठ के आ जाते हैं। और मेरा जब शिफ्ट हुआ था, मेरा जो जेईई मेंस का लास्ट ईयर जब शिफ्ट हुआ था, उसके अंदर डायरेक्ट मैक्सिमम क्वेश्चंस आए थे केमिस्ट्री से उठ के। तो आई हाईली रिकमेंड कि आप केमिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट करो। फिजिक्स में भले आप क्वेश्चन सॉल्व ना करो एनसीईआरटी के, बट बुक रीड पक्का करना है। और मैथ्स के लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा because एक भी मोस्टली क्वेश्चन नहीं आते हैं एनसीईआरटी। तो NCERT is very very important in JEE preparation.
तो यार नेक्स्ट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और मॉक टेस्ट। इनका भी अहम रोल रहा है मेरी जेई की प्रिपरेशन के दौरान। मेरी क्या, हर एक बच्चा जो जेई और नीट की प्रिपरेशन करता है पूरे दो साल 730 दिन, हर एक बच्चे के लिए मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरी मतलब 20 से 30 परसेंटाइल जेईई मेंस में लाने में हेल्प करी है मेरे मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। सो यार मैंने हर अपनी Video में बताया है मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली एक ब्रह्मास्त्र की तरह होते हैं ये दोनों, जो जेई जैसे युद्ध को लड़ने में हमारी हेल्प करते हैं। सो मॉक टेस्ट भी देने का एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी होती है, किस तरह से हमें मॉक टेस्ट देना है। तो मान लो आपने मॉक टेस्ट दिया, तो मॉक टेस्ट में आपके जब मार्क्स आएंगे तो ये नहीं कि हमें इग्नोर कर देना है, जितने भी मार्क्स आए बस खुश, ऐसा नहीं चलेगा। आपको क्या करना है, घर पे अच्छे से जाके जो आपने मॉक टेस्ट दिया है पेपर को अच्छे से एनालाइज करना है, देखनी है गलतियां, कौन से आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है, कौन से स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स हैं जो आपको आते हैं, कौन से वीक टॉपिक्स हैं जिन पे आपको काम करने की जरूरत है। तो कोशिश करो हफ्ते में दो मॉक टेस्ट देने की, एक जेईई मेंस लेवल की और एक जेईई एडवांस लेवल की। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की अगर बात करें तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मतलब एक ऐसी चीज है जो आपको पूरा एक रास्ता, रोड मैप दे देती है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपके जेईई मेंस में आते हैं और जेईई एडवांस में। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हो तो वो आपके लिए सबसे ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो मैंने अपनी प्रिपरेशन में 10 से 12 साल के जितने भी आपके जेईई मेंस और एडवांस के आए थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वो सॉल्व करे थे। आप मिनिमम 10 साल के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं आप कर सकते हो। तो जो इंपॉर्टेंट बुक्स है मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। सो मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना बहुत ज्यादा अहम है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जेईई और नीट की प्रिपरेशन के दौरान। सो अब बात कर लेते हैं इस कहानी के कुछ इंपॉर्टेंट दोस्तों से, उन इंपॉर्टेंट बुक्स से जिनकी हेल्प के बिना मैं जेईई जैसे एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाता। सो स्टार्ट करते हैं केमिस्ट्री से। एक ऐसा सब्जेक्ट जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में सबसे इजी सब्जेक्ट है और हाईली स्कोरिंग सब्जेक्ट है जेईई मेंस और एडवांस के एग्जाम। तो केमिस्ट्री में आपको पता है सबसे पहले किस बुक की बात करूंगा, दैट इज एनसीईआरटी। इस बुक ने बहुत ज्यादा अहम रोल प्ले करा है मेरी जेईई की प्रिपरेशन में। सो यार देखो, एनसीईआरटी पढ़ने का भी एक तरीका है अपना। तो मान लो आपके स्कूल और कोचिंग में कोई भी चैप्टर कंप्लीट कराते हैं, तो उस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद आपको घर पे जाके एक इंपॉर्टेंट चीज करनी है, वो है उस बुक की, उस चैप्टर की पर्टिकुलर एनसीईआरटी उठाओ और एनसीईआरटी उठाने के बाद डिटेल में उस चैप्टर को एक एक पॉइंट वाइज बिल्कुल पढ़ना स्टार्ट करो। मतलब आपको एनसीईआरटी उस चैप्टर की डिटेल में आनी चाहिए, बिल्कुल आपके सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके एनसीईआरटी में होते हैं उनको मार्क करना स्टार्ट करो। और उसके बाद जितने भी क्वेश्चंस हैं बैक एक्सरसाइजेज में, एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर में, कंसेप्चुअल क्वेश्चन एनसीईआरटी लेवल के सारे सॉल्व कर लो। यहीं आपकी 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है जेईई मेंस की। सो यार मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, बिकॉज मैंने एनसीईआरटी इस तरीके से पढ़ी थी केमिस्ट्री की, मतलब जैसे एक टेस्टी खाना देखते हैं वैसे हम प्लेट पूरी साफ कर जाते हैं ना, वैसे ही मैं पूरी एनसीईआरटी केमिस्ट्री की साफ कर गया था। तो जब मैं जेईई मेंस देने गया था तो वहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे गए थे आपके एनसीईआरटी से। मतलब केमिस्ट्री में डायरेक्ट जो क्वेश्चन एनसीईआरटी के अंदर है वही जेईई मेंस में आए थे, और maximum most of the paper JEE mains में आपका केमिस्ट्री का एनसीईआरटी से बनता है। सो आई हाईली रिकमेंड कि आप एनसीईआरटी करो, और मोस्टली रिकमेंड करूंगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए। अगर आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मास्टरी करनी है तो आप उसकी एनसीईआरटी जितनी भी है पूरी पढ़ लो। और एनसीईआरटी करने का एक और फायदा है, मान लो आप क्लास ट्वेल्थ में हो, तो अगर आप एनसीईआरटी कर रहे हो तो एक तरफ आपकी जेईई मेंस की तो तैयारी होगी, साथ में आपकी क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स की भी तैयारी हो जाएगी। तो एनसीईआरटी ने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा मेरी जेईई मेंस में। उसके बाद नेक्स्ट बुक मैं बात करूं केमिस्ट्री में, वो है आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एम एस चौहान। एक ऐसी बुक जिसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आपकी फिजिक्स, मतलब आपकी जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, मेंस लेवल भी और एडवांस लेवल भी। जेईई मेंस और एडवांस जितने भी क्वेश्चंस आते हैं मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आपके एम एस चौहान में आपको मिल जाएंगे। तो एम एस चौहान मैं आपको रिकमेंड करूंगा, और मैंने भी पूरी बुक सॉल्व करी थी। सो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यार ज्यादातर बच्चों को दिक्कत रहती है, इसलिए मैंने आपको ये बुक रिकमेंड करी। सो थर्ड बुक जो मैंने केमिस्ट्री में यूज करी थी वो आपकी थी फिजिकल केमिस्ट्री के लिए नरेंद्र अवस्थी सर की बुक। एक ऐसी बुक जिसमें मोस्ट ऑफ द न्यूमेरिकल्स अगर आप सॉल्व कर लेते हो, और देखा जाए यार फिजिकल केमिस्ट्री में जेईई मेंस और एडवांस में न्यूमेरिकल्स ही पूछे जाते हैं, तो इसमें न्यूमेरिकल जितने भी हैं सारे प्रैक्टिस कर लेना, आपकी फिजिकल केमिस्ट्री में ये आपके मार्क्स को बूस्ट कर देगा। सो ये कुछ तीन किताबें थी जो मैंने आपको बताई जो आपको केमिस्ट्री के लिए करनी है। सो यार अब बात कर लेते हैं फिजिक्स की। एक ऐसा सब्जेक्ट जिसको समझ के करा जाए फिर तो वो इंटरेस्टिंग है, सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स है। बट अगर उसको रटने की कोशिश करें तो यही सब्जेक्ट आपका सबसे वर्स्ट सब्जेक्ट बन जाता है। तो फिजिक्स के लिए जो इंपॉर्टेंट बुक्स जो मैंने यूज करी थी जेईई मेंस और एडवांस की प्रिपरेशन के दौरान, तो फर्स्ट बुक मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा वो है आपकी एनसीईआरटी। मैं आपको एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइजेस सॉल्व करने के लिए नहीं बोलूंगा, बट हाँ अगर आप एनसीईआरटी पढ़ लेते हो, एक बार रीड कर लेते हो जितने भी फिजिक्स में चैप्टर्स हैं उसकी एनसीईआरटी, तो आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। तो फर्स्ट बुक है आपकी एनसीईआरटी। तो सेकंड बुक जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा, मतलब हर एक जेईई और नीट एस्पिरेंट की वो पहली पसंद है वो book, that is H C Verma sir की book, the best book for clearing concept. मतलब जब जब जेईई की प्रिपरेशन के दौरान कोई भी मतलब प्रॉब्लम आती थी किसी भी कंसेप्ट में, इस बुक ने उस कंसेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करा है। तो सेकंड बुक जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा that is H C Verma. और थर्ड बुक, अगर आपको जेईई मेंस और एडवांस लेवल के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं ज्यादा से ज्यादा, ताकि आपकी एक्यूरेसी बढ़ी क्वेश्चन सॉल्व करने की, थर्ड बुक है आपकी रेसनिक हेलिडे। अगर आप इस बुक को सॉल्व कर लेते हो, इसके मैक्सिमम क्वेश्चन अगर आप जितने भी इसमें है सॉल्व कर लेते हो, तो आपको मतलब फिजिक्स लेवल के तो क्वेश्चंस आप इजीली फोड़ दोगे मेंस और एडवांस में। सो ये तो तीन कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो मैंने आपको फिजिक्स में रिकमेंड करी।
सो अब थर्ड सब्जेक्ट है मैथ्स। एक ऐसा सब्जेक्ट जो क्लास टेन तक मेरा सबसे फेवरेट सब्जेक्ट हुआ करता था, बट जब मैं क्लास इलेवेंथ में गया और मैंने जेईई लेवल की मैथ सॉल्व करी, उसके बाद मेरी ये फेवरेट लिस्ट में सबसे नीचे चला गया था। तो बेसिकली मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट है और सबसे ज़्यादा इसका वेटेज है जेईई एग्जाम में, और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, जो कि मैं नहीं करता था। और मैं अगर कहूं कि अगर आप मैथ्स के लिए एनसीईआरटी कर लो तो ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी, बिकॉज एनसीईआरटी से कोई भी डायरेक्ट क्वेश्चन जेईई मेंस या फिर एडवांस में मैथ्स लेवल का नहीं आता। तो कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा मैथ्स के लिए, तो फर्स्ट बुक है आर डी शर्मा। एक ऐसी इंपॉर्टेंट बुक, एक ऐसी अच्छी बुक जिसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आपके मेंस और एडवांस दोनों की प्रॉब्लम ये बुक सॉल्व कर देगी। तो आर डी शर्मा मैंने सॉल्व करी थी। उसके बाद सेकंड बुक जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है कैलकुलस के लिए। कैलकुलस एक ऐसा पार्ट जेईई का जो सबसे ज्यादा जिसका वेटेज है और सबसे ज्यादा डिफिकल्ट है, इसमें सबसे ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है। और हाँ, जब आप पेपर देने जाओगे जेईई मेंस और एडवांस, अगर आपकी कैलकुलस में प्रैक्टिस नहीं है अच्छी खासी, आपके पेपर में पसीने छूट जाएंगे। सच बताओ, मेरा भी ऐसा ही कुछ हाल हुआ था। तो कैलकुलस में कुछ इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, जिसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो कैलकुलस की तो आपकी प्रॉब्लम यहीं सॉल्व हो जाएगी। तो उस बुक का नाम है जी तिवानी सर की बुक। सो ये इंपॉर्टेंट बुक है कैलकुलस के लिए, और कैलकुलस इंपॉर्टेंट पोर्शन भी है मैथ्स का। और उसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और अलजेब्रा के लिए मैं अगर आपको बात करूं तो उसके लिए मैं आपको बुक रिकमेंड करूंगा, that is doctor S K Goyal की बुक, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की अलग और अलजेब्रा की अलग, ये भी अच्छी बुक है। सो, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जिन्होंने बहुत अहम रोल प्ले करा मेरी जेईई में 99.1 परसेंटाइल लाने में। सो यार अब मैं बात करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट यूट्यूब चैनल्स, कुछ Teachers, ऑनलाइन Teachers जिनकी मैंने हेल्प ली थी। तो कोचिंग तो यार चल ही रही थी, तो बहुत बार ऐसा होता था कि डाउट्स बहुत सारे आ जाते थे, कुछ कंसेप्ट सॉल्व समझ बिल्कुल नहीं आते थे। तो मैं यूट्यूब पे कुछ इंपॉर्टेंट चैनल्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट Teachers हैं जिनकी मैं बहुत ज़्यादा हेल्प लेता था। तो फर्स्ट टीचर जो मैं आप जिनकी हेल्प लेता था वो थे आपके फिजिक्स गैलेक्सी चैनल के आशीष अरोड़ा सर। वो एक ऐसे सर हैं जो जेईई मेंस लेवल के तो आपके कंसेप्ट अच्छे से समझा देंगे। उनकी ओल्ड वीडियोस आप देखना, उन्होंने सारा जेईई का जितना भी फिजिक्स का सिलेबस है उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल फिजिक्स गैलेक्सी पे डाल रखा है। तो उनकी मैंने बहुत ज़्यादा हेल्प ली। उसके बाद फिजिक्स में एक और टीचर थे, मतलब वो बोर्ड्स लेवल तक का उस टाइम पे पढ़ाते थे, बट अब जेईई का पढ़ाने लग गए हैं। वो ऐसे कंसेप्ट को क्लियर करते थे एक अलग ही ढंग से जो कोई भी टीचर नहीं कर सकता। उनसे पढ़ के बिल्कुल माइंड रिफ्रेश हो जाता था। और क्या बोलते हैं, बोर्ड्स लेवल का भी वो अच्छा पढ़ाते थे। तो उन सर का नाम था अलख पांडे सर, PhysicsWallah सर।
उनको कहते हैं बच्चे, तो वो हर बच्चे के लिए इंस्पिरेशन है एक तरह से देखा जाए, और वो बहुत अलग तरीके से पढ़ाते हैं, ठीक है, आपको मज़ा भी आएगा उनसे पढ़ने में। तो फिजिक्स में इनकी बहुत ज़्यादा मैंने हेल्प ली थी। उसके बाद थर्ड चैनल जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जिसकी मैंने हेल्प ली थी वो थी नेहा अग्रवाल मैम का चैनल मैथ्स के लिए। वो मैथ्स का आपके जेईई मेंस लेवल के अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करवाती हैं, तो आपकी इजीली प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चैनल्स थे जिनकी मैंने हेल्प ली थी अपनी जेईई की प्रिपरेशन के दौरान। तो यार लास्ट एक ऐसी चीज जिसने बहुत ज़्यादा हेल्प करी जेईई की प्रिपरेशन में और रिवीजन में, वो थे आपके शॉर्ट नोट्स। यार शुरू से ही मेरी एक हैबिट थी कि जब भी मतलब कोई चैप्टर कंप्लीट करवाते थे स्कूल और कोचिंग, मैं घर पे जाके उसकी एनसीईआरटी पढ़ लेता था और एनसीईआरटी पढ़ने के साथ साथ उसके शॉर्ट नोट्स बनाता। तो शॉर्ट नोट्स बनाने का ये फायदा है, एज अ बैकअप की तरह काम करते हैं। मान लो आपका जेईई का पेपर आने वाला है, कुछ दस दिन बच गए हैं, तो दस दिन में आप सिलेबस तो पूरा रिवाइज नहीं कर सकते, तो अगर आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं एज अ बैकअप वो आपका काम करेगा, तो इजीली आप दस दिन में आप पूरा सिलेबस आप अपना रिवाइज कर लोगे। शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भले ही आपने अभी तक जितने भी चैप्टर्स करवाए हैं कोचिंग या फिर स्कूल में उसके शॉर्ट नोट नहीं बनाए, बट आज से ही शॉर्ट, शॉर्ट नोट्स बनाना स्टार्ट करो। शॉर्ट नोट्स बहुत ज्यादा हेल्प कर रहे हैं, बार बार मैं एक ही चीज बोल रहा हूं, इनने बहुत ज्यादा हेल्प करी है मेरी और आपकी भी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो जेईई और नीट जैसे एग्जाम को क्रैक करने में हेल्प करती है, दैट इज कंसिस्टेंसी. इसका मतलब है कि बच्चे क्या करते हैं, एक दिन पढ़ते हैं दस पंद्रह घंटे और अगले चार दिन नहीं पढ़ते। ऐसा नहीं करना, आपको कंसिस्टेंटली हर रोज पढ़ना है। भले ही आप चार चार पांच घंटा पढ़ो हर रोज, it's more than enough, but आपका फोकस और कंसंट्रेशन हंड्रेड परसेंट होना चाहिए क्या पढ़ रहे हो आप, ठीक है। लोग बोलते हैं बीस बीस घंटा पढ़ने की जरूरत होती है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आप पांच भी घंटा पढ़ते हो इट्स मोर देन इनफ. और ये यार एक ऐसा टाइम है, इस टाइम पे अपने फ्रेंड से थोड़ा दूर रहो, ठीक है, फोन से दूर रहो, जितनी भी मतलब फालतू की चीजें करते हो जो आपकी टाइम वेस्ट करती हैं उन सब चीजों से दूर रहो। लाइक फोन, फोन एक मेजर प्रॉब्लम है आज की डेट में। फोन अपने पेरेंट्स का यूज करो, अपना खुद का फोन मत रखो, ठीक है, अपने पेरेंट्स को दे दो। और जब भी कोई पढ़ने की जरूरत, कोई भी पढ़ाई की जरूरत पड़ती है, तब अपने पेरेंट्स से फोन ले लिया करो। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मैंने आपको समझा दी हैं। और एक बात यार, अगर जब आपका जेईई का रिजल्ट आएगा ना, ये जितनी भी सेक्रीफाइसेस है ये आपको सारी वर्थ इट लगेंगी, ठीक है। अभी जितना पढ़ना है पढ़ लो, लास्ट का टाइम है, कुछ एक डेढ़ साल है, आपको अच्छे से मन लगा के फुल हंड्रेड परसेंट पांच घंटा भी पढ़ना है, लेकिन पढ़ना है हर रोज कंसिस्टेंटली। सो ये थी यार कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जिन्होंने मेरी हेल्प करी जेईई जैसे एग्जाम को क्रैक करने में। आई होप Video अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, और जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बताई आपने नोट डाउन करी होंगी। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज, जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स जो मैंने आपको इस Video में बताई हैं सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। सो Video अच्छी लगी हो तो यार Video को लाइक कर दो, जितने भी फ्रेंड्स हैं शेयर कर दो। So I will meet you in next video. जय हिंद।